दोस्तों, इस वीडियो में हम bank of Baroda home loan को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, बैंक ऑफ बड़ौदा जो कि एक सरकारी बैंक है, इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि मान लीजिए अगर मैं सैलरीड क्लास हूं, यानी अगर मैं कहीं पर जॉब करता हूं, तो उस केस में अगर मुझे बैंक ऑफ बड़ौदा से home loan लेना है तब home loan लेने का क्या प्रोसेस है। और अगर मान लीजिए मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूं, मान लीजिए मैं कहीं पर अपना खुद का बिजनेस करता हूं, उस केस में अगर मुझे बैंक ऑफ बड़ौदा से home loan लेना है तो उस केस में home loan लेने का क्या प्रोसेस है। इन सब के अलावा काफी लोगों का एक सवाल ये होता है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति की सैलरी बीस हजार रुपए, तो इस केस में उसे मैक्सिमम कितना home loan मिल सकता है। मान लीजिए किसी व्यक्ति की सैलरी पचास हजार है तो इस केस में उसे कितना home loan मिल सकता है। इन सब के अलावा वीडियो के एंड में हम home loan कैलकुलेटर को भी डिस्कस करेंगे कि मान लीजिए अगर आप एक लाख रुपए का home loan लेते हो तो उस केस में आपको मंथली कितनी किस्त भरनी है। अगर मान लीजिए आप दस लाख रुपए का home loan लेते हो तो उस केस में आपकी मंथली कितनी किस्त बनेगी। पचास लाख का home loan लेते हो तो उस केस में मंथली आपकी कितनी किस्त बनेगी। यानी at the end of the video हम home loan कैलकुलेटर को डिस्कस करेंगे और इन सब के अलावा हम ये भी डिस्कस करेंगे कि सबसे सस्ता रेट ऑफ इंटरेस्ट कौन सा बैंक ऑफर करता है। यानी हम पूरे सभी बैंकों को कंपेयर करेंगे कि किस बैंक का कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है। यानी हम सभी बैंकों के रेट ऑफ इंटरेस्ट को भी वीडियो के एंड में कंपेयर करेंगे। अब यहां पर वीडियो को स्टार्ट करें, एक बार हम ये देख लेते हैं कि बैंक ऑफ बड़ौदा किस किस प्रकार के home loan हमें देता है। देखो, बैंक ऑफ बड़ौदा काफी टाइप्स के home loan हमें देता है। इनमें सबसे पहला जो home loan है उसका नाम है बड़ौदा home loan, उसके बाद बड़ौदा home loan एडवांटेज, एक आपको मिलेगा Baroda home loan take over scheme जिसे हम बैलेंस ऑफ ट्रांसफर भी बोलते हैं, उसके बाद बड़ौदा होम इंप्रूवमेंट लोन, फिर Baroda pre approved home loan, फिर बड़ौदा टॉप अप लोन, उसके बाद एट the end आपको मिलेगा बड़ौदा होम सुविधा पर्सनल लोन और एट the end आपको मिलेगा credit risk guarantee fund scheme for low income. अब ये सारे ही बैंक ऑफ बड़ौदा के होम लोन्स एक एक करके हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, बट सबसे पहले सबसे जरूरी सवाल एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। अब इस केस में बैंक ऑफ बड़ौदा में ही नहीं, अगर आप किसी भी बैंक में जाकर के home loan के लिए अप्लाई करते हो तो सबसे पहले कोई भी बैंक आपसे एक ही सवाल पूछेगा कि आपको home loan fixed rate of interest पर चाहिए या फिर फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर। अब ये फिक्स्ड और फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? जैसे उदाहरण के तौर पे आज बैंक ऑफ बड़ौदा ये कहता है कि हमारा जो home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 6.90% से शुरू हो जाते हैं। मैं एक बार ये मान के चलता हूं कि बैंक ऑफ बड़ौदा आज 6.90% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर हमें home loan ऑफर कर रहा है। अब इस केस में आप बैंक ऑफ बड़ौदा की ब्रांच विजिट करोगे, बैंक ऑफ बड़ौदा के एम्प्लॉय सबसे पहले आपसे ये पूछेंगे कि आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन चाहिए या फिर फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर। मान लीजिए आप कहते हो कि मुझे फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan चाहिए और मुझे 20 सालों के लिए home loan चाहिए, तो इसका सिंपली मतलब यह है कि आज 6.90% का रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर home loan bank of Baroda offer कर रहा है और आपने 20 सालों के लिए home loan bank of Baroda से ले लिया, तो अगले 20 सालों तक चाहे home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़े चाहे home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट घटे, आपको 6.90% के हिसाब से ही अपने पूरे लोन टेन्योर में आपको अपनी ईएमआई पे करनी है। दूसरी तरफ अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा वालों को यह कहते हो कि मुझे फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan चाहिए, तो इस केस में अगर आज 6.90% का rate of interest bank of Baroda offer कर रहा है मान लीजिए आपने फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया और कल को मान लो छह महीने के बाद home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट सस्ते होकर सिक्स परसेंट पे पहुंच गए, तो अब इस केस में जितना भी आपका लोन बचा है तब आपको सिक्स परसेंट के हिसाब से अपनी बची हुई ईएमआई पे करनी है। और मान लो उसके छह महीने के बाद home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ के यानी छह परसेंट से बढ़ के साढ़े सात परसेंट पे पहुंच गए, तो इस केस में आपको अपने बचे हुए लोन की ईएमआई अब साढ़े सात परसेंट के हिसाब से पे करनी होगी। यानी जो भी मार्केट का रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा होगा उसी हिसाब से आपके बचे हुए लोन की ईएमआई एडजस्ट होती चली जाएंगी। अब यहां पे आपका एक सवाल ये आएगा कि इनमें से बेहतर कौन है, यानी फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट बेहतर है या फिर फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट बेहतर है। देखो इस केस में सिंपल सा आंसर ये है, पहली बात तो ज्यादातर बैंक्स आज की डेट में आपको fix rate of interest offer ही नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप फिर भी बैंक को कंपेल करोगे कि मुझे तो फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट ही चाहिए, तो इस केस में बैंक आपको यह कहेगा कि जो हम 6.90% का रेट ऑफ इंटरेस्ट अपने home loan पर ऑफर कर रहे हैं ना, जो हमने अपनी वेबसाइट्स पर मेंशन किया है, ये हम ऑफर कर रहे हैं सिर्फ फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए। अगर आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट चाहिए तो इस केस में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमने वेबसाइट पर लिखे हैं उससे एक डेढ़ परसेंट महंगे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ही हम आपको fix rate of interest offer करेंगे। जैसे मान लो अब bank of baroda में 6.90% का रेट ऑफ इंटरेस्ट इन्होंने अपनी वेबसाइट पे लिखा हुआ है, तो ये 6.90% इन्होंने लिखा हुआ है सिर्फ और सिर्फ फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए। अगर आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट चाहिए तो लगभग लगभग इससे डेढ़ परसेंट महंगे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ही आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। तो इस केस में मैं आपको पर्सनली यही सजेस्ट करूंगा कि आप किसी भी बैंक से home loan ले लो, आपको फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ही home loan लेना चाहिए। इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं, एक बार हम एलटीवी का कंसेप्ट भी देख लेते हैं, यानी लोन टू वैल्यू का। इस केस में कोई भी बैंक हो, चाहे bank of baroda हो या फिर कोई भी दूसरा बैंक हो, एक टर्म आती है एलटीवी यानी लोन टू वैल्यू। इस केस में बैंक ये बोलता है कि अगर आप जो भी घर परचेज कर रहे हो, अगर उस घर की वैल्यू एक लाख रुपए से लेकर तीस लाख रुपए के बीच में है, तो इस केस में बैंक ये बोलता है कि हम आपको 90% उस घर की अमाउंट एज अ लोन दे देंगे। यानी मान लो अगर आप कोई घर परचेज कर रहे हो और उसकी वैल्यू है तीस लाख रुपए, तो बैंक ये बोलता है कि तीस लाख का 90% यानी सत्ताईस लाख रुपए तो मैं आपको एज अ लोन दे दूंगा और बचे हुए तीन लाख आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। दूसरी बात, अगर आपके घर की वैल्यू तीस लाख रुपए से लेकर पिचहत्तर लाख रुपए के बीच में, तो बैंक ये बोलता है कि अस्सी परसेंट तो मैं आपको लोन दे दूंगा, पर बीस परसेंट आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। जैसे मान लो आपके घर की वैल्यू है साठ लाख रुपए, तो इस केस में बैंक ये बोलता है कि ठीक है अड़तालीस लाख रुपए तो मैं आपको लोन दे दूंगा, लेकिन बचे हुए बारह लाख रुपए आपको एज अ डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। तीसरा केस ये बोलता है बैंक कि अगर आपके घर की वैल्यू पिचहत्तर लाख रुपए से ज्यादा है तो इस केस में मैं सिर्फ आपको पिचहत्तर परसेंट ही लोन दूंगा। यानी अगर मान लो आपके घर की वैल्यू एक करोड़ रुपए है और आपको लोन चाहिए, तो इस केस में बैंक ये बोलता है इसका पिचहत्तर परसेंट यानी पिचहत्तर लाख रुपए ही मैं आपको लोन दूंगा, बची हुई पच्चीस लाख रुपए की वैल्यू आपको खुद ही डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। इसे हम बोलते हैं एलटीवी यानी लोन टू वैल्यू। अब हम bank of baroda के होम लोन्स को डिस्कस करते हैं, जिसमें सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं बड़ौदा home loan को। बड़ौदा home loan की अगर हम बात करें तो इस केस में Bank of Baroda सिंपली ये बोलता है कि इस home loan के लिए कोई भी व्यक्ति अप्लाई कर सकता है जिसकी उम्र 21 साल से 70 साल के बीच में। अब 70 साल का मतलब ये नहीं है कि आप अपनी 70 साल की एज में पहुँच के एक फ्रेश लोन के लिए अप्लाई करोगे। 70 साल का सिंपली मतलब ये है कि जब आप अपने 70 साल की उम्र में पहुंचोगे तब तक आपका पूरा का पूरा home loan क्लोज हो जाना चाहिए। इन सब के अलावा मिनिमम अमाउंट की अगर हम बात करें तो इस केस में आप एक लाख रुपए मिनिमम अमाउंट ले सकते हो और मैक्सिमम अमाउंट आपको कितनी मिलेगी एज अ home loan तो ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी सिटी में रहते हो। अगर आप रूरल या सेमी अर्बन एरिया में रहते हो तो मैक्सिमम आपको एक करोड़ का home loan bank of Baroda offer कर सकता है। अगर आप अर्बन एरिया में रहते हो तो इस केस में ज्यादा से ज्यादा आप तीन करोड़ का home loan ले सकते हो। अगर आप किसी मेट्रो सिटी में रहते हो तो ज्यादा से ज्यादा आप साढ़े सात करोड़ का home loan ले सकते हो और अगर आप मुंबई में रहते हो तो इस केस में आप ज्यादा से ज्यादा बीस करोड़ रुपए का home loan ले सकते हो। अब अगर मैं बड़ौदा home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करूँ तो यहाँ पर 6.90% से आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट हो जाएगा और ये वेरी करेगा 8.25% तक। यानी अगर आपका सिविल स्कोर एकदम परफेक्ट है, आपकी पास्ट की क्रेडिट हिस्ट्री एकदम परफेक्ट है, तो इस केस में आपको 6.90% पे भी home loan मिल जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए आपका सिविल स्कोर परफेक्ट नहीं है या फिर अगर आप पहली बार कोई home loan ले रहे हो और आपकी इनकम भी बहुत सही नहीं है तो इस केस में फिर ये वेरी करेगा, ज्यादा से ज्यादा 8.25% तक भी Bank of Baroda का ये home loan जा सकता है। इन सब के अलावा काफी लोगों का एक सवाल होता है कि मान लीजिए मेरी सैलरी इतनी है, मुझे कितना home loan मिलेगा। तो यहाँ पे Bank of Baroda सिंपली ये बोलता है कि जितनी भी आपकी सैलरी है, मान लीजिए कोई व्यक्ति है जिसकी सैलरी पचास हजार रुपए, तो इसका सिक्सटी टाइम्स यानी जितनी भी आपकी मंथली इनकम है उसका सिक्सटी टाइम्स तक कोई भी बैंक आपको home loan ऑफर कर देगा। मान लो अगर किसी की सैलरी पचास हजार रुपए मंथली है तो इसका सिक्सटी टाइम यानी तीस लाख रुपए वो मैक्सिमम अपना home loan ले सकता है। और इस केस में अगर हम अपनी मिनिमम सैलरी की बात करें तो यहां पर आपकी कम से कम सैलरी दस हजार रुपए होनी चाहिए। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो यानी अगर आप अपना खुद का बिजनेस करते हो तो इस केस में आपकी सैलरी कम से कम सोलह हजार पांच सौ रुपए होनी चाहिए अगर आप बड़ौदा home loan लेना चाहते हैं। अब एक बार हम Bank of Baroda के सेकंड टाइप के home loan को डिस्कस कर लेते हैं जिसका नाम है बड़ौदा एडवांटेज लोन। अब बड़ौदा एडवांटेज लोन के सारे फीचर सेम है जैसे कि बड़ौदा home loan के थे, लेकिन यहां पे आपको एक बहुत ही शानदार बेनिफिट मिलता है। इस केस को आप ध्यान से समझना। बड़ौदा एडवांटेज लोन में सिंपली Bank of Baroda ये बोलता है कि जो आपका home loan चल रहा है, जैसे मान लो मेरा बीस लाख रुपए का home loan चल रहा है, राइट। अब Bank of Baroda ये बोलता है कि जो आपका ये home loan का अकाउंट है ना, इसे आप लिंक करवा लो अपने सेविंग अकाउंट के साथ, ठीक है। अब मान लीजिए आपका ये सेविंग अकाउंट है, ये आपका home loan का अकाउंट है, आपने ये दोनों अकाउंट्स लिंक करवा लिए। अब इस केस में सिंपल एक एग्जांपल लेके चलते हैं। मान लो मैंने बीस लाख का home loan लिया और आठ परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट से Bank of Baroda से home loan लिया, तो इस बीस लाख रुपए के ऊपर मुझे आठ परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना है Bank of Baroda को।
अब इस केस में क्योंकि मेरा ये home loan का अकाउंट मेरे सेविंग्स अकाउंट के साथ लिंक है, तो इस केस में Bank Of Baroda ये बोलता है कि मान लो कल को आपके पास कुछ पैसा आ गया या फिर अगर आप कुछ भी पैसा अपने सेविंग्स अकाउंट में रखते हो, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, मान लो आप सडन मेरे पास कहीं से भी एक लाख रुपए आ गए और वो एक लाख रुपए मैंने अपने सेविंग अकाउंट में डिपॉजिट कर दिए। अब क्योंकि मेरे सेविंग अकाउंट में एक लाख रुपए पड़े हैं, वैसे अगर मान लो मैं नॉर्मली सेविंग अकाउंट में एक लाख रुपए अगर रखता तो मुझे कितना इंटरेस्ट मिलता, तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट। लेकिन क्योंकि मेरा सेविंग अकाउंट मेरे home loan के साथ लिंक है और मैंने इस सेविंग अकाउंट के अंदर एक लाख रुपए रखे हुए हैं, तो Bank Of Baroda इस केस में क्या बोलते हैं कि अब आपको बीस लाख रुपए के ऊपर अपना इंटरेस्ट नहीं पे करना, अब आपको सिर्फ उन्नीस लाख रुपए के ऊपर ही अपना इंटरेस्ट पे करना है, क्योंकि जो आपका सेविंग अकाउंट है वहां पर आपके एक लाख रुपए पड़े हैं। इस सेविंग अकाउंट पे जो आपको इंटरेस्ट मिलना चाहिए था तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट, वो Bank Of Baroda आपको नहीं देगा। लेकिन यहां पर आपको कितना बड़ा एडवांटेज मिल गया कि एक लाख रुपए के ऊपर जो आपको आठ percent bank of Baroda interest charge कर रहा था home loan का, वो आठ परसेंट इंटरेस्ट चार्ज ही नहीं कर रहा, यानी वो इंटरेस्ट फ्री हो गया एक लाख रुपए आपका। यानी एक तरह से आपने तीन साढ़े तीन परसेंट इंटरेस्ट ना कमा के सीधा आठ परसेंट इंटरेस्ट कमाया। अब तीसरे प्रकार का जो Bank Of Baroda का home loan है उसे हम बोलते हैं bank of Baroda take over scheme, जिसे हम नॉर्मल शब्दों में बैलेंस ऑफ ट्रांसफर यानी बीटी भी बोलते हैं। इस केस में Bank Of Baroda ये बोलता है कि हम आपको सारे home loan के फीचर देंगे। आप बैलेंस ऑफ ट्रांसफर का मतलब सिंपली ये होता है कि अगर मान लीजिए आपका home loan किसी दूसरे बैंक में चल रहा है, मान लीजिए एसबीआई में, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई, किसी भी दूसरे बैंक में चल रहा है और आप वहां से home loan ट्रांसफर करके Bank Of Baroda में लाना चाहते हो, तो इसे हम बोलते हैं bank of Baroda balance of transfer या फिर ट्रांसफर ऑफ home loan. तो इस केस में आप इस बैलेंस ऑफ ट्रांसफर का भी लाभ उठा सकते हैं। उसके बाद चौथे टाइप का जो लोन है उसे हम बोलते हैं bank of Baroda loan for construction. यानी इस केस में जरूरी नहीं है कि आपको कोई नया ही घर परचेज करना है या फिर कोई प्लॉट परचेज करना है, आपको home loan bank of Baroda इस केस में भी ऑफर करता है कि अगर आपको अपने घर की रेनोवेशन करानी है या फिर कोई भी मान लीजिए कोई नई कंस्ट्रक्शन करानी है, मान लीजिए बना बनाया आपका घर है उसके अंदर आपको कोई फर्नीचर एड ऑन करवाना है, तो इस केस में भी अगर आपका कुछ ऐसा भी काम है तो इस केस में आपको home loan के अंडर ही Bank Of Baroda नया लोन सैंक्शन करेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट टाइप का home loan है उसे हम बोलते हैं bank of Baroda pre approved home loan. अब इस केस में मान लीजिए आपका सिबिल स्कोर एकदम परफेक्ट है, आपकी पास्ट की क्रेडिट हिस्ट्री एकदम परफेक्ट है, तो आपको bank of Baroda pre approved offer भेजेगा। इस केस में आपको कोई भी अपना डॉक्यूमेंट Bank Of Baroda को देने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको प्री अप्रूव्ड ऑफर मिला है। तो इस केस में आपको डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करने पड़ते, जितनी भी लिमिट के लिए आप एलिजिबल हो गए सीधा सीधा उतनी लिमिट आपको सैंक्शन कर दी जाती है। उसके बाद नेक्स्ट टाइप का जो home loan है उसे हम बोलते हैं bank of Baroda top up. अब टॉप अप का सिंपली मतलब यह है कि मान लीजिए मेरा home loan चल रहा है पचास लाख रुपए का, अब इस पचास लाख रुपए को मैंने पूरा यूज कर लिया और मुझे एडिशनल लोन चाहिए, यानी लोन के ऊपर जब लोन चाहिए होता है, मान लो मेरे पचास लाख रुपए पूरे खर्च हो गए, मुझे फिर भी अभी भी दस लाख रुपए की और जरूरत है, मेरा घर कंप्लीट बना नहीं है, तो जब आपको लोन के ऊपर लोन चाहिए होता है उसे हम बोलते हैं होम लोन टॉप अप। तो इस होम लोन टॉप अप की फैसिलिटी भी Bank Of Baroda आपको प्रोवाइड करता है। उसके बाद जो नेक्स्ट टाइप का home loan है उसे हम बोलते हैं बड़ौदा सुविधा पर्सनल लोन फैसिलिटी। अब इस केस में जब भी हम home loan लेते हैं ना, तो बैंक हमें यह बोलते हैं कि आपको अपना पर्सनल इंश्योरेंस यानी आपको अपनी हेल्थ इंश्योरेंस और लाइफ इंश्योरेंस और साथ में प्रॉपर्टी का भी इंश्योरेंस कराना होगा अगर आप बैंक से लोन लेना चाहते हो। ये ऐसा बैंक इसलिए बोलता है क्योंकि मान लो कोई भी ऐसा व्यक्ति है ए बी सी, उसने बैंक से home loan लिया और उसका ना तो लाइफ इंश्योरेंस था ना हेल्थ इंश्योरेंस था, और मान लो जो ये ए बी सी व्यक्ति है इसकी डेथ हो जाती है, तो इस केस में अब बचा हुआ बैंक का पैसा बैंक को कौन रिपे करेगा। इसीलिए बैंक आपको हमेशा इंसिस्ट करेगा कि अगर आपको लोन चाहिए तो आपको अपना लाइफ इंश्योरेंस, अपना हेल्थ इंश्योरेंस, साथ में प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस भी करवाना पड़ेगा। इसके साथ साथ home loan लेने के कुछ खर्चे ऐसे भी हैं कि जो एक्स्ट्रा चार्जेस हैं जैसे कि स्टैम्प ड्यूटी या फिर जो भी रजिस्ट्रेशन के चार्जेस होते हैं, तो ये सारे चार्जेस जो हैं इसके लिए अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति कैपेबल नहीं है, उसके पास इस चार्जेस के लिए पैसे नहीं है, तो यहाँ पे आपको सुविधा पर्सनल लोन की भी फैसिलिटी आपको Bank Of Baroda ऑफर करता है कि आपको एक छोटा सा पर्सनल लोन सैंक्शन कर देगा, उस पर्सनल लोन से आप ये सारे के सारे एक्सपेंसेस अपने निकाल सकते हैं। उस पर्सनल लोन की ईएमआई भी आप अपने home loan के साथ साथ बैंक को रिपे कर सकते हो। अब एक बार हम डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो अगर मान लीजिए आप सैलरीड क्लास हो, यानी अगर आप कहीं पर जॉब करते हो, तो इस केस में आपको अपनी फोटो, अपने बेसिक केवाईसी के डॉक्यूमेंट्स, छह महीने की बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट, प्रोसेसिंग फीस का चेक, इन सब के अलावा लेटेस्ट सैलरी स्लिप और फॉर्म 16 बैंक को सबमिट करना होगा। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो इस केस में आपको अपनी फोटो, केवाईसी के डॉक्यूमेंट्स, छह महीने की बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट, इन सब के अलावा प्रोसेसिंग फीस का चेक, इन सब के अलावा आपको प्रूफ ऑफ बिजनेस देना होगा और तीन महीने की आईटीआर के साथ साथ तीन महीने की प्रॉफिट एंड लॉस की बैलेंस शीट भी आपको बैंक को देनी पड़ेगी। इन सब के अलावा अगर हम बेस्ट बैंक को डिस्कस करें तो आज की डेट में सबसे सस्ता rate of interest Kotak Mahindra bank offer करता है। कोटक महिंद्रा बैंक के रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.65% से शुरू हो जाते हैं। अब इस केस में मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि आपको 6.65% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ही Kotak Mahindra bank home loan offer कर देगा, लेकिन अगर आपका सिबिल स्कोर परफेक्ट है और पास की क्रेडिट हिस्ट्री एकदम परफेक्ट है तो इसके home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.65% से स्टार्ट हो जाते हैं। उसके बाद एसबीआई आपको 6.75% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे home loan ऑफर करता है, एचडीएफसी बैंक 6.80% और आईसीआईसीआई बैंक 6.85% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको home loan देता है। ऐसे ही Bank Of Baroda, जैसा कि हमने डिस्कस किया, इनके home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.90% से स्टार्ट हो जाते हैं। फिर Punjab National Bank, Union Bank of India के रेट ऑफ इंटरेस्ट भी 6.90% है और at the end Central Bank of India जो कि 6.95% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको home loan ऑफर करता है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि Bank Of Baroda के home loan के क्या-क्या फीचर्स थे, क्या एडवांटेजेस थे और सारी चीजें इस वीडियो में आपको क्लियर हो गई हैं। इनके स्टिल फिर भी आपको कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो, मैं सारे ही कमेंट्स के आंसर करने की कोशिश जरूर करूंगा। दोस्तों अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you.